हेलो दोस्तों आज हम अपनी कहानी सुनता हूँ जो कि बहुत ही रोचक और मज़ेदार है पूरा अंग तक जरूर पढ़ें मेरा नाम शिवम है मेरी उम्र 24 साल है मैं चोटे सा गाउ में अपने मम्मी पापा के साथ रहता हूँ मेरे पढ़ोस में एक अंटी रहती है वो बहुत ही जादा खुबसूरत है उनका नाम रागनी है लेकिन फिर भी उनकी शादी बड़ी उम्र के मर्द से हो गई लेकिन अपने पती से खुश नहीं थी लेकिन वो बहुत ही जादा खुबसूरा थी और मुझे बहुत अच्छी लगती थी लेकिन मेरी मा को ना तो अंटी अच्छी लगती थी और ना ही मेरा वहाँ जाना अच्छा लगता था एक दिन मैंने अपने पापा से कहा, पापा मुझे अंटी की बेटी प्रिया बहुत अच्छी थी, प्रिया ने भी मुझे सब कुछ बता दिया था मुझे तो इस रिश्टे से कोई भी तकलीफ नहीं है, मैं बहुत ज्यादा खुश हो गया क्योंकि मेरा आधा काम तो हो गया बस मम्मी को मनाना था फिर थोड़ी देर बाद अंटी ने कहा, कि आज रात तुम यही रुख जा कि मैं तो शिवम को अच्छा लड़का समझ कर अपने घर बुला लेती थी सोचती थी, कि अगर मैं कोई दूसरा मर्द रखती हूँ तो हमारी इज़त नहीं रहेगी, लेकि कहते हुए अंटी अचाना खामोश हो गई, यह कोई मजाक नहीं था बलकी तमाशा था मैं हैरान और परेशान होने लगा, अंटी को एक टक देखे जा रहा था आखिर अंटी किस तरह की बाते कर रही थी, मेरा उनके साथ क्या तालुक था अंटी को गौर से देखा तो पता अंटी का जब चेक अप कराया गया तो सच में वो पैगनेंट थी, इस बात पर मैं सबसे ज्यादा हिरान था कि प्रिया ने भी उनकी बातों में गवाही दी थी, और उसने कहा था कि शिवम हमारे घर आता था, और जबर जस्ती के साथ हमारे साथ ये सब कुछ करता था, मेर कि मेरी जिंदगी तो बरबादी के ओर जा रही थी, सब को यकीन हो गया था कि ये बच्चा मेरा है लेकिन ये किसी और का इलजाम मुझे पर लगाया जा रहा था, मैंने मम्मी को बताया कि उस धर में एक आदमी को मैंने देखा था, जो मुझे देखकर भाग गया था, शाय तो अंटी ने इलजाम मुझे पर लगा दिया, क्योंकि उनके घर में नहीं जाता था, अंटी इस हद तक गिर सकती थी, मैं सोच भी नहीं सकता था, मैं तो उनको अपनी मा की जगा समझता था, और उनकी बेटी से शादी करना चाता था, मेरी मा की बात सच थी, मैंने अपन आ गए कुछ दिनों बाद पता चला कि मैं तुम्हारी आवाज भी सुनना नहीं चाती हूँ, और अपना नंब भी बदल रही हूँ, मैं पुरी तरह तूट गया था, मुझे सबलने में बहुत ज़्यादा वक्त लगा, मैंने अपनी पढ़ाई जारी रखी, और सरकारी नो आवाद